Hello Friends, आज हम बनाएंगे पोहे से बहुत ही ज़्यादा चटपटा, टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता। इसे बनाना बहुत आसान है और हम इसे बनाकर रेडी करेंगे आलू और पोहे से। बनाने का तरीका बिल्कुल से डिफरेंट है फ्रेंड। पहली बार आप इस रेसिपी को देख रहे होंगे, शायद ही आपने इसे पहले कभी देखा होगा। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली, फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जब कभी आपको ना सुबह सुबह मतलब कुछ डिफरेंट सा बनाने का मन कर रहा हो ना, तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा। यकीन मानिए एक बार बनाएंगे ना तो हमेशा बनाना चाहेंगे। मतलब बिल्कुल बनाने का तरीका भी डिफरेंट है, झटपट वाला तरीका है। तो देर ना करते हुए फ्रेंड्स अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें इस नाश्ते को बनाने के लिए पोहा लेना है। तो पोहा यहाँ पर आपके पास अगर बारीक वाला है, पतला वाला है वो भी चलेगा, मीडियम साइज़ वाला है वो भी चलेगा। मतलब जो मीडियम थिक रहता है ना, जिसका हम लोग हमेशा रेगुलर पोहा बनाते हैं, अगर वो है तो भी चलेगा। तो मैंने यहाँ पे मीडियम थिक जो है वो वाला पोहा ले लिया है। तो इसे आप आधा कप भी ले सकते हैं और एक कप भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। एक बड़े साइज़ का आलू है, उसको इस तरीके से बड़े-बड़े पीसेस में छील कर कट कर लिया है और धो लिया है। धोने के बाद आलू को अच्छे से पोंछ लीजिएगा, इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं होना चाहिए। इस तरीके से हमने आलूओं को कट करके रेडी कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक पैन रख दिया है, फ्राइंग पैन रख दीजिएगा बड़ा सा, और उसके अंदर हमें डाल देना है आलू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तेल वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। आलू को हमें ड्राई रोस्ट करना है। इससे क्या होगा कि इसे जब गैस का फ्लेम यहाँ पर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, मीडियम रखिएगा, मीडियम टू हाई कर सकते हैं, और इसको थोड़ा सा लगातार चलाते हुए भूनिएगा। तो इसमें जो ये बर्निंग वाला फ्लेवर आएगा ना, मतलब बहुत ही कमाल का लगेगा। तो यहाँ पर देखिए आलू में थोड़े-थोड़े ये ब्राउन कलर की चित्तियाँ आ गई हैं, जो कि हमारे नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा गजब का टेस्ट लेके आएंगी। तो यहाँ पर वही है कि आप मीडियम टू हाई करते हुए इसको फटाफट रोस्ट कर लीजिएगा। इसमें क्या होगा, हमारी आलू पकेगी नहीं। मतलब कि आप अगर सोच रहे हैं कि हम बॉयल्ड आलू का यूज़ कर सकते हैं तो वो वाला आलू नहीं यहाँ पे डालना है, कच्चे आलू को ही हमें इस तरीके से भूनना है। और इसमें ना ये बारबेक्यू वाला फ्लेवर आ जाएगा। तो जब इसमें चित्तियाँ आ जाएं तब आपको पोहा इसमें डाल देना है। और पोहे के साथ साथ यहाँ पर मैंने चार हरी मिर्च डाल दी है। तीखा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसको भी हमें थोड़ा सा रोस्ट करना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल से स्लो कर दीजिएगा, क्योंकि पोहा हमने इसमें ऐड किया है। पोहा बहुत ही जल्दी भुन जाता है, उसका कलर चेंज होने लगता है। तो यहाँ पर हमें थोड़ी देर इसको भी भून लेना है। पोहे में अच्छा सा क्रिस्प आ जाएगा और हल्का हल्का इसका कलर चेंज होने लगेगा। और जो ये चिली है ना, इसमें बढ़िया सी ब्राउन सी चित्तियाँ आ जाएंगी ना, तो वो जो बर्निंग वाला स्मोकी वाला फ्लेवर होता है ना, वो आ जाएगा।
अब यहाँ पर पोहे और मिर्च को भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बहुत ही जल्दी से भूनकर रेडी हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं जो हमारी चिली है ना, उसमें बढ़िया बढ़िया ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं और जो पोहा है ना, हल्का सा उसका कलर चेंज हो गया है। तो बस इस स्टेज में हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है, नहीं तो पोहा हमारा जल जाएगा। पोहे का हल्का हल्का कलर चेंज हो तभी आपको बस स्टॉप कर देना है, इसको बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। इससे क्या होगा, इसमें बढ़िया सी एक क्रिस्पीनेस आ जाएगी। अब इस पूरे मिक्सचर को हमें अच्छे से ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद ही आपको मिक्सी के जार में इसे ट्रांसफ़र करना है। गरम-गरम में अगर आप डाल देंगे ना तो जब इसे ग्राइंड करेंगे तो मिक्सी के जार का जो ढक्कन है ना वो खुल जाएगा। तो इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा कि इसको आप अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और ज़्यादा मसाले इसमें बिल्कुल भी नहीं ऐड करने हैं, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको पीस कर रेडी कर लिया है। इसमें आधा कप से थोड़ा पानी ज़्यादा लग गया है क्योंकि बीच में मैंने इसको पीसा, फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी और ऐड किया, उसके बाद पीसा, तब जाके हमारा पेस्ट इस तरीके से बनकर रेडी हुआ है। थोड़े-थोड़े चंक्स रहेंगे वो हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो बहुत ज़्यादा बारीक मत करिएगा, जैसे अभी ये पोहा है ना क्रिस्पी हो गया था जिसकी वजह से ये दानेदार रहेगा। और बस ये पूरा का पूरा मिक्सचर हमें ट्रांसफ़र कर लेना है एक बड़े से मिक्सिंग बोल में। बड़ा बोल लेने से क्या होगा, हम इसमें जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें अभी ऐड करने वाले हैं ना तो वो आसानी से ऐड कर सकेंगे। इसी के साथ ही इसमें ऐड कर देंगे आधा कप मैदा। तो मैंने यहाँ पर मैदा यूज़ किया है, आप चाहें तो गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अच्छे से छन्नी से छान कर। तो जो हमारा अभी पेस्ट है ना उसमें अभी अच्छा सा मॉइस्चर है, तो हमें अभी इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। पहले मैदे को और इस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है स्पून की हेल्प से, और बाद में अगर ज़रूरत होगी ना तो हम पानी इसमें ऐड कर देंगे, लेकिन पहले से पानी बिल्कुल भी मत ऐड करिएगा, नहीं तो क्या है मिक्सचर ज़्यादा गीला हो जाएगा और फिर उसे हैंडल करना मुश्किल होगा। और गीला हो जाएगा ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप वहाँ पर एक्स्ट्रा मैदा ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स किया है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि मिक्सचर अभी काफ़ी गाढ़ा लग रहा है और हमने अपने जो मिक्सचर बनाया है ना इसमें पोहे का यूज़ किया है, तो पोहा पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब करता है, आप सभी को पता है। तो यहाँ पर पानी की क्वांटिटी लगेगी, मैं बाद में बताऊंगी कि हमने कितना पानी यूज़ किया है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हम इस नाश्ते में ना सोडा ऐड करने वाले हैं ना ही ईनो ऐड करने वाले हैं, लेकिन ये नाश्ता हमारा बहुत ही फूला फूला बनेगा। इसके लिए हमें थोड़ा सा इसे फेंट लेना है। मैं स्पून की हेल्प से ही फेंट रही हूँ, आप चाहें तो अपनी हथेलियों से भी इसे फेंट सकते हैं, जिससे कि ये जो मिक्सचर है ना थोड़ा सा हल्का हो जाए, लाइट वेट हो जाए। और यहाँ पे देखिए मिक्सचर हमारा बढ़िया सा फूला फूला हो गया है और स्पून से अगर गिरा रहे हैं तो थक्के में गिर रहा है, बहुत ही ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा सा गाढ़ा सा मिक्सचर हमने बनाकर रेडी किया है।
अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से कटे हुआ हरा धनिया और उसी के साथ ही मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज लिया है, बारीक बारीक चॉप करके ऐड कर दिया है। जो लोग प्याज नहीं खाते हैं वो प्याज को स्किप कर सकते हैं। उसी के साथ ही एक चम्मच साबुत जीरा ऐड कर दिया है। इस नाश्ते में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं। 10-12 काली मिर्च, साबुत काली मिर्च ऐड की है। काली मिर्च का पाउडर नहीं ऐड करेंगे यहाँ पर, साबुत काली मिर्च डालेंगे, उसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। 4-5 करी लीव्स हैं, करी पत्ते को बारीक बारीक चॉप करके ऐड किया है और साथ ही साथ अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजिएगा। बहुत ही कम मसाले में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनकर रेडी होता है। तो यहाँ पर हमें सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स दे देना है। आप अगर चाहें तो इसमें कुछ और मसाले ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गरम मसाला पाउडर है, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर है, ये ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ। अभी थोड़ा सा मिक्सचर ना मुझे तो गाढ़ा लग रहा है तो मैंने इसमें 1-2 चम्मच के लगभग पानी और ऐड किया है और बस इसको अच्छे से एक बार फिर से हम फेंट लेंगे। थोड़ा सा इसको फेंट देंगे ना तो हमारा नाश्ता ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल से जालीदार बनकर रेडी होगा। तो यहाँ पर मैंने कटी हुई हरी मिर्च डालना भूल गई थी, तो मैं लास्ट में इसमें ऐड कर रही हूँ। आप थोड़ी सी ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं अगर बड़े लोगों के लिए बना रहे हैं, मतलब बहुत चटपटा सा बनेगा। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने एक कढ़ाई में तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है और तेल जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाएगा तो हमें अपना मिक्सचर थोड़ा थोड़ा इस तरह वड़ियों में तोड़ते हुए इसमें डाल देना है। छोटी छोटी पकौड़ियाँ जैसे नहीं डाली जाती हैं, बस उसी तरीके से आपको डालना है। ये अपने आप शेप ले लेगा, इसकी बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा कि इसका शेप अच्छा नहीं आ रहा है। और बस थोड़ी थोड़ी दूर में इन्हें हम डालते जाएंगे, ये अपने आप साइड मतलब दे देंगी आपको, अपने आप स्पेस बन जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर सरसों का तेल का यूज़ कर रहे हैं तो उसे पहले अच्छे से गर्म करिएगा, उसके बाद गैस का फ्लेम स्लो कर दीजिएगा और स्लो फ्लेम पर इन्हें आप पकाइएगा, स्लो टू मीडियम करते हुए पकाइएगा। और जब हल्का सा नीचे से पक जाए ना उसके बाद ही आप पलटिएगा, मतलब तुरंत तुरंत अल्टी पल्टी मत करिएगा, नहीं तो ये आपकी स्पैचुला में चिपक जाएगा। ये जो नाश्ता है ना बनाते वक्त आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि ये ना जब तेल में डालेंगे थोड़ी देर में ही बढ़िया सी फूली फूली हो जाएंगी। और बस आप जैसे ही इनको अलट पलट के पकाएंगे ना तो इनका बढ़िया सा गोल्डन लाइट ब्राउन कलर आ जाएगा। तब तक आप इन्हें फ्राई कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आ रहा है। और स्पाइरल यहाँ पे छलनी ले ली है, उसमें हम इन सभी पकौड़ियों को निकाल लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। देखने में लग रही ना फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा प्यारा सा नाश्ता हमारा बनकर रेडी हुआ है। और इसे बनाने में ना हमने बेसन यूज़ किया है ना ही सूजी यूज़ की है, लेकिन फिर भी ये नाश्ता ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है।
इसी तरीके से हम अपना दूसरा बैच भी बनाकर रेडी कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल से स्लो कर दीजिएगा, क्योंकि टेम्परेचर अभी हाई हो गया ना, तो यहाँ पर स्लो करिएगा। उसके बाद अभी सभी बड़ियाँ डाल देंगे और यहाँ पर सभी बड़ियाँ डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर लीजिएगा और जल्दी जल्दी अल्टी पल्टी मत करिएगा। तो बस आप ये नाश्ता फटाफट से बनाकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पर आप इनकी आवाज़ सुन सकते हैं, कितना बढ़िया से ये क्रिस्पी हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। मैं इस नाश्ते को सर्व कर रही हूँ चिली सॉस और टमाटो सॉस के साथ में। आप चाहें तो इसे ग्रीन चटनी के साथ में ही सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार मेरे कहने पर इसे आप ज़रूर बनाइएगा। मतलब कि आप ना जिसे भी खिलाएंगे वो बिना इसकी रेसिपी पूछे नहीं जाएगा और आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ होगी, क्योंकि इसका टेस्ट ना पकौड़ियों जैसा बिल्कुल नहीं आने वाला है। टेस्ट में बिल्कुल से लाजवाब है और बनाना बहुत आसान है। अब मैं इसको तोड़ के दिखा रही हूँ, ये देखिए अंदर से एकदम से जालीदार है, फूला फूला है और ऊपर से एकदम से क्रिस्पी है। हमेशा की तरह अब मैं आप सभी से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं जो डेली वीडियोस डालती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। आप लोग इस टेस्टी से नाश्ते को बनाइए, इंजॉय करिए और जब भी बनाइएगा अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो बनाइए, इंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.